नमस्ते प्यारे विद्यार्थियों, आज हम UP Board Solutions for Class 8 Civics Chapter 3 वैश्विक समुदाय एवं भारत पढ़ने जा रहे हैं। आओ मिलकर अभ्यास करें। वैश्विक समुदाय एवं भारत अभ्यास प्रश्न एक, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। उत्तर क, बीसवीं सदी में दो विश्व युद्ध हुए। ख, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी। ग, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में पांच स्थायी सदस्य होते हैं। घ, महासभा की बैठक वर्ष में एक बार अवश्य होती है। अंगा, महासभा के सभापति का कार्यकाल एक वर्ष के लिए होता है। च, मानवाधिकार दिवस 10 दिसंबर को मनाया जाता है। छ, राष्ट्रकुल के सदस्य अपने आंतरिक एवं बाह्य मामले में पूर्ण रूप से स्वतंत्र हैं। प्रश्न दो, निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर संक्षेप में दीजिए। क, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना क्यों हुई? उत्तर, संयुक्त राष्ट्र पंथ की स्थापना विश्व में शांति और सुरक्षा बनाए रखने के उद्देश्य से की गई है। बीसवीं शताब्दी में अब तक दो महायुद्ध हो चुके हैं, जिसमें अपार जन धन की हानि हुई है। अनेक देश पूरी तरह नष्ट हो गए। संसार में ऐसा विनाश फिर न हो, इस उद्देश्य से विश्व के 51 राष्ट्रों ने मिलकर 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की। ख, संयुक्त राष्ट्र संघ के अंगों एवं विशिष्ट संस्थाओं के नाम लिखिए। उत्तर, संयुक्त राष्ट्र संघ के छह प्रमुख अंग हैं। पहला, महासभा। दूसरा, सुरक्षा परिषद। तीसरा, आर्थिक एवं सामाजिक परिषद। चौथा, संरक्षण परिषद। पांचवा, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। छठवां, सचिवालय। ग, दक्षेस एवं आसियान के बारे में लिखिए। उत्तर, आसियान की स्थापना 1967 में हुई। वर्तमान में इसकी सदस्य संख्या 10 है।
आसियान तेजी से बढ़ता हुआ एक महत्वपूर्ण क्षेत्रीय संगठन है। भारत इस संगठन का औपचारिक सदस्य नहीं है, फिर भी आसियान एवं उसके सदस्य देशों के साथ प्रगाढ़ व्यापारिक, सांस्कृतिक, सामरिक संबंध हैं। प्रश्न तीन, निम्नलिखित के बारे में संक्षेप में लिखिए। पहला महासभा, दूसरा सुरक्षा परिषद, तीसरा अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। उत्तर पहला महासभा। संयुक्त राष्ट्र संघ के सभी सदस्य महासभा के सदस्य होते हैं। प्रत्येक सदस्य राष्ट्रीय महासभा में पांच प्रतिनिधि भेज सकता है, किंतु मतदान के समय एक ही वोट दे सकता है। वर्ष में इसकी एक बैठक अवश्य होती है। इसका सभापति केवल एक वर्ष के लिए ही चुना जाता है। महासभा विश्व की गहन समस्याओं पर विचार विमर्श के लिए विश्व सम्मेलन बुलाती है। दूसरा, सुरक्षा परिषद। यह परिषद विश्व में शांति और सुरक्षा बनाए रखने का प्रयास करती है। दो राष्ट्रों के बीच हुए विवाद को हल करने का प्रयास करती है। युद्ध होने की स्थिति में उसे समाप्त कराने का प्रयत्न करती है और उसके लिए सेना भी भेजती है। सुरक्षा परिषद में पंद्रह सदस्य होते हैं, जिनमें चीन, इंग्लैंड, फ्रांस, अमेरिका व रूस ये पांच स्थायी सदस्य हैं। शेष दस अस्थायी सदस्य महासभा से केवल दो वर्षों के लिए चुने जाते हैं। तीसरा, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य राष्ट्रों में आपस में विवाद और मतभेद हो जाने पर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में उसको शांतिपूर्ण ढंग से सुलझाया जाता है। इस न्यायालय में पंद्रह न्यायाधीश होते हैं। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी। चैनल स्मार्ट किड्स वंडर को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद बच्चों।